पिछली रात करीब साधे ग्यारा वजे चंबा के रठ्यार पंचायत की गाउं रठ्यार में जोगिंद सिंग की तीन पोश रसोई और एक गोशाला में आग लग गई आग लगने से गोशाला में बंदी हुई तीन गाए आग की चपेट में आ गई जिन्नोंने मोके पर ही दम तोड़ दिया बताया जा रहा है कि आग लगने के कारण लगवग दो लाग का नुकसान हुआ है आग लगने से स्थानिय लोगों ने फायर विवाग के करमचारियों को सूचित किया सूचना मिलते ही वे अपनी गाड़ियों सहित गटना स्थल पर पहुंचे छे अगनी शमन करमचारियों के सहयोग से आग पर काबू पाया गया तथा आसपास के घरों को फायर विर्गेट वस्थानी लोगों की सहायता से बचा लिया गया अन्य था काफी नुकसान हो सकता था घटनस्तल का विधाइक चमबा पवन नेयर ने भी दोरा किया और प्रभावितों को हर संभब सहायता देने की बात कही जो यह आग की घटना थी यह तकदिवन रात को साड़े ग्यारा वजे के आसपास हुई ग्यारा पैटिस पे जैसे ही हमें आग की सुचना मिली तो तुरंत हमारा फायर प्रभी यहां से रवाला हो गया अर्मिस्तल के लिए और मतलब डाई तीन गंटे की मुशकत के बाद इस सागो काभू पालिया गया इसमें तीन काये जो थी पालतु गये थि वह मतलब मंदरा नीटर के आसपास जो दू देती थी वह तिने तिनों ही जलके इसमें मिरित पाई गई और इसमें हमें जो हमारा फायर क्रिव रात को दो बच के पश्पन-निट पे वापिस केंदर में और इसमें आपकी जो आग लगने का कारण है हुआ हमें अभी बालूम नहीं पड़ा इसलिए आग लगने का कारण अभ्याद है बाकी इसके बारे में चानवे नहीं चल रही है फग दो लाग के आसपास जो संपत्ति का नुक्सान हुआ है जिसमें तुन गाय और गौशाला का वहां पड़ा में चल के निश्टी यदि समय रहते हैं इस आग पर काबू नहीं पाया गया तो साथ लगती बौशाला थी तो वह भी जलकी नश्ट हो जाती थी और साथ में रियाशि मकान थे जिसे हमने जिसे हमेरे सात लग्ति संपत्ती को बचाया गया है। हमारे फायर कर्णम चारी दोहरा बहुत बड़े मुख्वान को होने से बचाया गया। और एक ही गुशालर का नुप्सान होगा, बागी सात में लग्ति गुशालर को भी बचा लिया गया।